सात शरीय काल जी सार्यानू स्वागत कर दियां मैं तो होड़ आपने चैनल मैथ विद सुमन प्रित कौर ते मैं आँ सुमन प्रित कौर आज दी एस वीडियो दे विच असी करांगे पंजाबी व्याकरन दे ना रेलिटीड कुछ इंपोर्टेंट एमसी के उदा मॉक टेस्ट जेडे वी स्टूडेंट फॉरेस्ट गार्ड वीडियो पीटर प्लेस भी क्लरक एक्साइज ते टेक्स इंस पेक्टर दे एक्जाम दी तियारी कर रहे ने ओना दे लई पंजाबी ग्रामर किन्नी ज्यादा इंपोर्टेंट है ये तो हो अनू भी पता है ते पंजाबी ग् ग्रामर सडाइदा दा पोर्शन जिस दे विचो सी फुल वाई फुल मार्क्स अचीव कर सकदियां ते ओ चीव करंदे लही सानुहार एक मौक टेस्ट पूरे त्या अनल देना पवेगा ते इस्तों इलावा जो में प्रॉपर वीडियो बना आचुकियां पूरी डिटेल द देखना क्योंकि पंजाबी ग्रामर नू तुसी इनना लाइटली नाल के चलो कि तुसी असानी नाल कर लामोंगे तुसी वत्तों बाद प्रैक्टिस करो जिन्ना हो सके प्रैक्टिस करो उस्तों बाद पेपर दे विच जेका तुसी तो अनू पंजाबी ग्रामर इजी लग math reasoning तो अनू सब्धों जादा कई students नू tough लग देया ते math reasoning तुसी सब्धों लास्ते करना math तो भी पहलना तुसी reasoning करना ते math सब्धों लास्ते करना जिनननू math reasoning easy लगदा उपहलना math कर सकतेया तुसी केड़ी चीजनू पहलना कर सकतेया केड़ा topic तो अनू easy लगदा जेड़ा तो अनू easy लगदा पहलना उसनू ही attempt करना तो जादा time waste ना कर दे हो यसी आज दिये video स्टार्ट कर देया जेकर तो अनू video चंगी लगए तप लेज वीडियो नू लाइक ते शियर जरूर कर देना पोर्शन नमबर वान पंजाबी दे किनने स्वार अखर हान? हाँजी पंजाबी दे तिन स्वार अखर हान ओफ्शन नमबर इड ससाइज राइट आंसर तिन ठीके केड़े केड़े या उडा आडा ते इडी उडा आडा ते इडी ए तिन स्वार अखर हा ठीके धुन ते आण रखना स्वार अखर हा है तिन पंजाबी दे तिन स्वार अखर हा नेक्स्ट कोईशं नाना नन्ना मम्मा केडिया तुनिया हान? हाँजी नाना नन्ना मम्मा ए ओ तुनिया हन अनु नासकी option number E is the right answer अनु नासकी मतलेव के इन्ना अनु जुदोसी बोल देया तो अवाजा जेडी साड़ी नक विच्चों दिया नाना नन्ना मम्मा ठीके हाँजी next वोर्षन है अखरां अते चिन्ना दे समूनू की केंदे हन। हाँजी अखरां अते चिन्ना दे समूनू लिप्पी केंदे हन। option number E is the right answer next question आडा E. उडा ससा इन्ना विच्चों वियंजन चुनू हाँजी आडा E. उडा ससा दी विच्चों वियंजन केडे ने राइट आंस देखो उडा आडा ते एडी एता सुवारा ते वियंजन केडा वा ससा option number ससा इस राइट आंसर next question हाँजी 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 रारा वावा तुसी देख साकते हुँँ कि इथे हाँजी रारा वावा ए अखर पैरांदे विच्चे पैंदेया ठीके तिन अखरा जेडे पैरांदे विच्च पैंदेया जिमे असी पोना ग्रै ठीके आर आरा पैगया न इत्थे एस तरा जिमे असी पोना किन्ना तेदे विच्च कीपाय गया हाहा पैगया जिद्धा असी पोना स्वार ससा इस पैर चवावार आरा ठीके तिन्ने अखर जड़ी पैरांदी विच लाग देया, जड़ी अखर पैरांदी विच लाग देया, ओनोसी बोलनेया, दुत तक्खर, ओफ्शन नंबर ससाई जा राइट आंसर, नेक्स्ट पोईशन, गुर्मुखी लिप्पी वेच किन्ने स्वार अखर हान, हाजी गु हाजी इन दे विच्चों स्वार अखर केड़े हान, हाजी स्वार मैं तो अनूा आल्रेड़ी दास चुकी हैं, तब उम्मीद कर दी के इसकोउस्टों वित उसी असानी दे नालः टेंट कर लों, के Option number 6 सा right answer जेड़े स्वारखळा उडाडाईडी मतलोब रोक्त सारई स्वारा Next question अजी स्वारतु निया कें निया हान हाँ जी हुनता असी गाल केती सी हुनता क्षवार अक्षा दी हुना हो गाल होगी या स्वारतु निया दी ठीके स्वारतु निया तह स्वार्थ तो निया कि निया हान राइट आांसर है जी उड़ा दासा, ठीके होन्स्वार्थ तो निया, तुसही सुच देऊंगे कि किया, देखो जिदा उड़ा असी लिख लिया, फेर उड़े दे अंकर वी लग दाएक, ठीके, ते फेर एक, तुसी देख्या होना, आड आडे हूडा, आडे कुनोडा, ठीके, आडे लामा, आडे दलामा, ते इस तरह जिमें, इडी ब्यारी, इडी सियारी, इडी लामा, इस तरह जड़े अखरा, इस आरे के निया दासा, इस करके स्वर्तु निया के निया ने दासा, ते पर स्वर अखरा जड़े ओ तिन निया, नेक्स्ट पोर्शन है जी सवर किसनों केहा जान्दा है स्वर किसनों केहा जान्दा है नोज पोर्शन ेड कि कि तो उन्हों पता लगजे कि स्वर किया उचारन समेश जिन्ना धिया वाज बिनारुके बाहर निकल धी होवे उणानो सी स्वर केनने या उडा आडा इडी उन देखो इन्नानो सी मुँ बंद करके बिल्कुल भी नहीं बोल साकदे जाने के उचारन समेश जडी वाजा सारी धी सारी बाहरी निकल रही या उडा, आडा, एडी, तो नू बोलके देखले ना तो नू बता लगेगा एगना नू सी स्वार बोल देया, नेक्स्ट वोईशन है जी, गुर्मों के लिपी वेच कौल किन्ने वियंजन हन, हांजी गुर्मों के लिपी दे वेच टोटल तिन स्वार हन, ते बाकी जडे बाच जडे ओगे ओगी या वियंजन, ठीके अठत्ती वियंजन, नेक्स्ट वोईशन है जी, वियंजन तुनियां केडियां हन, हांजी होनी थे गालोगी वियंजन तुनियां दी, वियंजन तुनियां ओ हन्दियां जडियां बोलन समें उचार नांग थोड़ी बहती गुर्मुखी लिप्पी वेच अनुनास की वियंजन किन्ने हन। सौरी मैं गल्थ पादता है, हाँ जी केड़े केड़े हुंदे नहीं, एकता है, सौरी ये फफफा वानी गया, ठीके, नहीं हाँ, ते फिर नाना, नना, मम्मा, ए पांचा एड़े, ए अनुनास की व्यांजना, नेक्स्ट वर्शन है जी, दूत तक्खर केड़े हुंदे हाँ हाँ जी, दूत तक्खर हो, उन्दिया मैं तोन ओल्रेडी दास चुकिया, जेड़े अखर दूसरे अखरांदे पैर दे विच लग देया, जैनी के ओफ्षन नमबर एड़ी इस राइट आंसर, नेक्स्ट वोईशन है जी, गुर्मुखी लिपी वेच किन्ने दूत तक्खर जी, गुर्मुखी लिपी दे वेच टोटल क्याली वरना, ओफ्षन नमबर डी इस राइट आंसर, नेक्स्ट वोईशन है जी, तो हाँ डेकर आँवेच केड़ी बोली, साब्तों बाद बोली जान्दी है, जी, तो हाँ डेकर आँवेच साब्तों ज्यादा बोली जान्दी जी, ओफ्षन नमबर साइज राइट आंसर, नेक्स्ट वोईशन है जी, असी हेट लिखियां विच्चों केड़े तरीके नाल अपने विचार दूजियां तक पहुचा साक दियां, हाँ जी, एक वोईशन है जी, ओफ्षन नमबर डी इस राइट आंसर, नेक्स्ट जी, ओफ्षन नमबर साइज राइट आंसर, नेक्स्ट वोईशन है जी, गुर्मुखी लिपी वेच किनियां लगाहन, हाँ जी, गुर्मुखी लिपी दे विच टोटल दास लगाहन, एवी कोर्शन बार्टेंड दे पिपर दे विचार चुक्या है, नेक्स्ट वोईशन ह जी, उडे नाल केडियां केडियां लगान लग दियां हन, हाँ जी, उडे दे नाल केडी केडी लागा जडी लग दियां, राइट आंसर है जी, ओंकड, दुलेंकड अते होडा, एजडियां लगामा उडे दे नाल लग दियां हन, नेक्स्ट वोईशन है जी, पंजाबी ल मेरा पारत महान देश है विचो खास नाम चुनो फिर पूर्वंदर विचो घुनो ठीके गुजरात दी वी एक नामा फिर पोरवंदर वी एक नामा ता देट मेंज हुनसी एक ओफ्षिन से चेक कर देया गांधी गुजरात पोरवंदर मतलव ओफ्षिन नमबर अससाइजा राइट अंसर उप्रोकत सारे ही किया नावा ते पर तो नू थे हो सागदा कि गांध ते गुजरात फिर ओफ्षिन दे विच नाह होंदा सेरफोन गुजरात ओफ्षिन दे विच तो नू पोर बंदर गित्त ह हुनदा ते जानम इथे होंदा जानम ते तीजी ओप्षिन तो टेखोले हुनदी वैच्च ठीके ताँ एस तरा तो डिर राइट आंसर ओफ्षिन करना नेक्स्ट कोईशन है जी राम हर रोज स्कूल जान्धा ए दे विच्छो नाम्स रचनु मतलब के ऊडर ए यते बीधों ऍार्ट पांज किसमा उन्दिया ने नाम दिया आम नाम खास नाम इन तुसी सारियां ही कमेंट वॉक्स दे विच जरूर लिखना जेड़ेवी स्टूडेंस नूँ पता है जेकर तो अनु नहीं पता था एक वीडियो में हुर्त त्यार करांगी अलागतों जेड़े की असी पिछले सा कि अबना कि तुमागी तो अनु पंचाब भी नी ते ओदे विचे की करना ही तुसी कि उसकोष जेकर तो अनु नहीं पता नाव निया किस मत्ता में उस दे विचे एक्स्प्लेइन कर दमागी किसे था वस्तु व्यक्ति दे नादा बोद करोणवाले शावदनू की केहा जान्दा है गया विच्चो नाम चुनू उन देखो नाम की दा या किसे जगा दा आगया ठीके दे विचे मतलबे दे विचे नाम की या अमबरी तिसार ओफ्शन नंबर सी जा राइट आंसर नेक्स्ट कोशन है जी पड़नाम किन्नी किसम दे हुन्दे हन ओफ्शन नंबर सी जा राइट आंसर नेक्स्ट कोशन मैं अते राम दोमें दोस्त हाँ बाग विचो पड़ नाम चुनूँ हाँ जी मैं अते राम दोमें दोस्त हाँ हुन देखो जेडा शावद नाम दी था ते वरते यावे हुन मैं मेरे नाम दी जगा ते मैं बरते आ गयावा ठीक है मेरे नाम दी जगा ते मैं बरतिया गया वा एस करके हुण जड़ा शावद किसे नाम दी जगा ते बरते हुण पड़ नाम के निया ते दे विच नाम पड़ नाम केड़ा वा मैं एच बरपे राइट आंसर कौन सोर रहा है नेक्स्ट कॉरिष नेज आ जी गाल करन वाला डैंश पुरख हुन है हाँ जी एपड़ नाम दियां किसमाetah दित्या हुं है याने तो हनुसारि्या यही ते गाल करन वाला जिड़ा पुरख गाल ख कर रहा वा थीक IJ noises A मैं जा रहां हां बाक विच्च मैं केड़ा पुरुख है मैं जा रहां हां बाक दे विच्च उत्तम पुरुखा option number is the right answer ठीके उत्तम पुरुख एक गल करनवाला कीनू उजड़ा गल करनवाला हुंदा उन्हों सी उत्तम पुरुख जा पहला पुरुख कहने या एक है गया नाम ठीके तीजड़ा आप एक पड़नाम आप मतलब नाम दी जगा तो यूज हो गया आप option number is the right answer next question है जी हेट लिखिये पड़नाम दिया किसम लिखो हां जी हेट लिखे पड़नाम दी किसम लिखो इनना दी विच्चो पड़नाम दी किसम केड़ी है हां जी थे सौरी है कोशन नी पाया गया कोशन हैगा वा प्रिंटर दी विचाया नीगा आप डैंश पड़नाम है हां जी जी जीड़ा आप आई केड़नाम दी किसम चुननिया विजेड आप ए केड़ा पड़ नाम ए हैगा जी पुर्ख वाचका option number A is the right answer पुर्ख वाचका next question तोहडे पिताजी की कम करदे हन वाख विच्चों पड़ नाम चुनो यह दे विच्च पड़ नाम हैगा वाजी तोहडे क्योंकि तोहडे नाम दी जगा ते की यूजओ गया पड़ नाम यूजओ गया option number A is the right answer next question है जी जेडा शावद किसे पुर्ख दी थाँते वर्तिया जावे आशनो की कहनदे हन नेक्स्ट पोईशन है just पूर्ख वाचक पढळ नाम चुनौ हाँ इन्ना दे विचो पूर्ख वाचक पढळ नाम केडा वहा मैं ठीके पूर्ख वाचक पढळ नाम केडा वहा मैं या Casey सारी पढळ नाम तए टाइप पुछी होना in पूर्ख वाचक हां जी घड़ा मैं शावदा एहे उत्तम मतलब मैं मेरी गाल हो गी मैं तें ए किदर वह पहले पहला वंदा हो गया या पहला उह पहला हो गया मैं तो अनों दस्या सिगा के प्रनाम देविच्छ उत्तम पुर्ख जांपेला पुर्ख केनने आसी मैनू ओफ्शन नमबर एड़ी उत्तम पुर्ख जिड़ा एहे मैश आप उत्तम पुर्ख दावा नेक्स्ट वोशन है जी तूं किस पर कारदा पुर्ख वाचक पड़ नाम है हाँ जी तूं तूं आ जिड़ा एहे मद्धम पुर्ख ठीक है तूं जोदो किसे होर वारे जाल हो जेविच ता वो की केड़ा पणियां तावा मद्धम पुर्ख नॉफ्शन नमबर बीज़ा राइट आंसर नेक्स्ट वोशन है जी अन्या पुर्ख चुनू जी अन्या पुर्ख ओ आ ऑप्शन नमबर बीज़ा राइट आंसर ओ ठीके ओ नुवसी बोल दिया अन्य नेक्स्ट वोशन है जी पढ़ना लिखना हसना चोना खेड़ना की है हाँ जी थे चोना नियोना इत्थे रोणा मा पढ़ना लिखना हसना खेड़ना रोणा की है एक हाँ जी एक किरिया है ठीके पढ़ना वी एक किरिया है हसना वी एक किरिया है लिखना वी एक किरिया है त मतलब कि option number B is the right answer next question बाग वेच जो काम करदा है असनों की कहन दे हैं हाँ जी एक ता जेड़ा काम करदे है काम करणनों ता कहन दे है किरिया ते जेड़ा काम करदा है असनों की कहन दे है असनों कहन दे है करता option number B is the right answer next question हां जी जिस बाग वेच कर्ता होवे असनू की केंदिया हों तो नूँ पता है कि किरिया दोपर कर दी हुंदिया कर्मक किरिया अते सकर्मक किरिया ते जेड़े वाग दे विच कर्ता आजावे बाग दे वेच ओ किरिया नू की केंदिया ओ किरिया नू केंदिया सकर्मक किरिया अउप्शन नमबर B is the right answer जीदे विछ करता आजा वे उनुस करमक किरिया कैंदी उनु की कैने या उनु करमक किर्या कैंनी नेक्स्ट वोगेशन है जी जीडे वागेश किरियादा करता आटे कारम किरियादा करता आथे कारम आवे हुवे उसनु की कैंदी या जी मैं आलरेडी डस चुकिंग है इस question दा अंसर राइट answer है जी option number option number right answer है जी option number is कर्मक किरिया next question है जी option number A is the right answer अउसर करम. नेक्स्ट बोष्यन. चपड पासिने का अंटी बजाई बाग वेच करिया केडी है. थे फोट वाल खेड रही हन बाग वेच फट वाल की है. खड पाग दे विचे जड़ा फोट वाल होना करमा. फोटवालिक करमा, option number B is the right answer next question, पूत काल किसनों कहने है हाँ जी पूत काल किसनों कहने है जेड़ा समा बीथ चुक्या हुन्दा पास्ट मुसी पूत काल कहने है option number B is the right answer next question, काल की हुन्दा है हाँ जी काल किनों कहने है समेनों कहने है option number C is the right answer समा next question काल किन्ने परकारदा हुन्दा है हाँजी काल तिन परकारदा हुन्दा है ते जड़ा वर्तमाना ओ चाल रहा सम्रा हुंदावा एभी तुसी याद रखना तेस कोर्शन दा बी ओफ्शन आज एड़ी ओ राइटा नेक्स्ट वर्शन है जादूगर ने जादू दिखाया केडा काल है जादूगर ने जादू दिखाया एडे विचे जड़ा काला दिखाया उनवेधि जादूगर नांग गया मतलब कि के जी सुख विंदर पाठ पड़ दी है ए वाग किस काल वेच्छ है अजी पड़ दी है मतलब एट प्रेजेंट तेगे कीडे समय दे विच्छा सुख विंदर पाठ पड़ दी है ए वाग दे विचे जड़ा काला पड़ दी है मतलब बरतमान समय चाल रहा चाल रहा है और वाले समय दे विच्छ नमबर एजर राइट आंसर नेक्स्ट कोईशन पड़ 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 से उसनों की याख दिया हाँ जी जेड़ा शावद नाम ते पड़ नाम धी विशेश्ता दसे उसनों विशेशन केंदे अप्षन नबर सी जा राइट आंसर विशेशन हाँ जी विशेशन ते किरिया वाले कोशन आजे ए अक्सर पेपर देविच पोच्छ लई जान दिया इस करके कोशन तुसे इत्ते आंदी नाल पड़ना ठीके नैक्स्ट वेशन हाँ जी विशेशन धियां किसमा दसो हां जी विशेशन दियां किसमा हुँँदियां इन तो केडियां केडियां आने तुसे कमेंट वॉक्स दे विच जरूर लिखना नेक्स्ट गोईशन, कीडी बहुत दिल्चस्प कविता है बाग विच्चों विशेशन चुनू, हांजी कीडी बहुत दिल्चस्प कविता है एदे विच्च जीड़ा विशेशन आउ है दिल्चस्प नेक्स्ट गोईशन, वीर मेरा लंबा पाबो मेरी पतली बाग विच्चों विशेशन चुनू, हांजी वीर मेरा लंबा ते पाबो मेरी पतली एदे विच्च लंबा अते पतली एदोमें किया विशेशना, पतलेवक अफ्चन नमबर सी is the right answer नेक्स्ट वोईशन ए हर्मन प्यारी खेड है वाक विच्चो विशेशन चुनों हर्मन प्यारी खेड है यह किया हर्मन प्यारी हर्मन प्यारी दिगाल होगी ताहिं वाक दे विच्चे के विशेशन Next version तेज़ दा विरोध्दी शावद लिखो हांजी तेज़ दा विरोध्दी शावदी की होगा Hali Option number C is the right answer विरोध्दी मतलब होदे opposite दस्य नामा सी जो तेज़ दा दा के लिखांगे Hali Next version एजी एकता दा विरोध्दी शावद लिखो हांजी एकता उन एकता दवाजेडा मतलवी कठे होके रहना एकता तेड़ा विरोध की होगा फोट option number A is the right answer ठीके next question है जी हसनादा विरोधी शावद लिखो हसनादा विरोधी शावद है रोणा option number C is the right answer next question है जी लड़के पड़ दे हान बाग वेच लड़के शावद है हाँजी लड़के पड़ रहेया ठीके बाग दे विच लड़के शावद कीया बोवचन option number B is the right answer बोवचन next question निकाकन या सोद्रा वेच रेंदा सी निकादा विरोधी शावद है निकाकन या सोद्रा वेच रेंदा सी निकादा विरोधी शावद कीया उणने देखो एदे विच एस लाइननू सिर्फ तो अनू कन्फ्यूस करनली लिख्यावयाब जादे की एदे विच कोश्वीनी निकादा विरोधी शावद तो अनू पता की उन्दा बड़्डा, option number B is the right answer next question राम खेड रहा है बाग वेच उदेश चुनो हांजी, इस बाग दा उदेश किया उदेश किया इस देविच राम, option number A is the right answer next question माता जी रोटी बनो देहान बाग वेच करता कौन है हांजी, माता जी रोटी बनो देहान बाग देविच करता हांजी, काम कौन कर रहा है, माता जी मतलब कि option number B is the right answer next question है उद्धमी शावद दा विरोधी शावद चुनो हांजी, उद्धमी उद्धमी शावद दा विरोधी शावद किया RC मतलब बदी विच किया उद्धमा मतलब बहुत तेज आव फुर्ती वाड़ावा ठीके, उद्धमी शावद दा विरोधी शावद चुनो हांजी, सिद्धमी शावद दा विरोधी शावद किया पुठा, option number A is the right answer next question अनोखा शावद दा विरोधी शावद हांजी, अनोखा अनोखा शावद दा विरोधी शावद कियोगा सुदारन option number B is the right answer ठीके, अनोखा दा उनसी विरोधी शुने आमा सुदारन next question है ओ था जित्थे पहलवान कोल करदे हन नूँ डैश केंदे हन हांजी, ओ था जित्थे पहलवान कोल करदे हन औसनू अखाडा केंदे या option number A is the right answer next question ओ अखवार, जो हाफते वाद निकले, औसनू डैश केंदे हन हांजी, ओ अखवार, जेडा हाफते वाद निकले, औसनू सपताहिक केंदे या option number A is the right answer next question ओ था जित्थे कोडे वाजदे हून हाँ जी ओ था जित्थे कोड़े वाजदे होन औसनों तबेला किया जानदा है option number C is the right answer अत्य टकसाल जित्थे सिक्के कड़े जानदे हन औसनों किया जानदा है एक question पटवाई दे पेपर वेच भी आया सी जित्थे सिक्के कड़े जानदे हन औसनों किसकी किया जानदा है टकसाल next question आज्या कारी दा अर्थ है आज्या कारी दा अर्थ है आज्या दा पालन करण वाड़ा option number A is the right answer next question सोने दा अंडा देन वाली मुर्गी कहाणी तों की सिक्ख्या मिल दी है next question सोने दा अंडा देन वाली मुर्गी कहाणी तों लाल्च ना करंदी सिक्ख्या मिल दी है next question सोने दा अंडा देन वाली जड़ी कहाणी या मुर्गी या एस कहाणी या जड़ी उमीद कर देंगी तुसी सारे आने सुनी ही होवेगी next version उलू सिद्द करना मुहावरेदा की अर्थ है उलू सिद्द करना मुहावरेदा अर्थ है मतलव कड़ना option number C is the right answer next version बहुत थोड़े फर्कनूदा सन लई केडे मुहावरेदी वर्थो करसेक दे है उलू ज़ादा थोड़े पर्कनूदा शन दे लई असी केडे महावरीदी वर्तो कर दियां उन्ने की दा फर्क होन दी Option number C is the right answer Next question है जी उस्तादी करना मुहावरीदा की अर्थ है? जी उस्तादी करना मुहावरीदा अर्थ है चला की करना Option number B is the right answer Next question अखा विच रड़कना दा अर्थ है अखा दे विच रड़कना दा अर्थ है बुरा लगणा Option number B is the right answer अखा दे विच रड़कना दा अर्थ है बुरा लगणा Next question है जी अखा मीट याणा मुहावरीदा अर्थ है मर जाना Option number D is the right answer Next question अंगूठा दिखोना मुहावरीदा की अर्थ है? हाजी अगूठा दिखोना मुहावरेदा अर्थ है इनकार करना Option number C is the right answer Next question अकल दा वेरी मुहावरेदा अर्थ लिखो हाजी अकल दा बेरी मुहावरेदा अर्थ है मूरक Option number B is the right answer मूरक अकल दा बेरी मुहावरेदा अर्थ की या मूरका Next question है पता ना लगणा अर्थ नू दर्सोना टूक मा महावरा चुनू पता ना लगणा अर्थ नू दर्सार्या वा जेड केडा महावरा हों देखो तो आनो अर्थ दत्ता हुया महावरा तुसी दसला हाँजी इन्ना विचो केडा महावरा जीदा अर्थ हेगा पता ना लगना ओग सोग ना मिलना ओफ्शन नमबर A is the right answer नेक्स्ट वोशन दोस्ती शाड़ देनी अर्थ लेटु कुम्मा महावरा चुनो हाँजी इन्ना विचो केडा महावरा जीदा अर्थ दोस्ती शाड़ देनी मतलव के अक्खा फेर लेणिया ओफ्शन नमबर B is the right answer नेक्स्ट वोशन अखाण पूरा करो हाँजी नदे विचो खाण पूरा करना ओ केडी गली जित्थे पागो नहीं खली ओफ्शन नमबर D is the right answer नेक्स्ट वोशन अखाण पूरी करो गरीबा रखे रोजे हाँजी गरीबा रखे रोजे दिनवड़ डे आए ओफ्शन नमबर D is the right answer नेक्स्ट वोशन उल्टी वाड़ खेतनू खाए अखाण लेटुक मा अर्थ चुनू उल्टी वाड़ खेतनू खाए जानी के जदों हाकम परचानू देख स्वारी थे देख लिखे या इथे दुख खावेगा ठीके? दुख जदों हाकम परचानू दुख दवे नेक्स्ट वोशन है जी अकल दा अन्ना ते डैश अखाण पूरा करो जी एस खाणों सी पूरा करना अकल दा अन्ना ते गांड दा पूरा ओफ्शन नमबर C is the right answer नेक्स्ट कोशन शावद कच्चा दे केड़े अर्थ गल्त हन जी कच्चा दे केड़े अर्थ गल्त हन जी थे सेथ निगाई थे सेवा एसेव कच्चा है एस आर्थ अजड़ा पूरा सहीया कच्चा काम कापी दे हाशीये ते करो जी एवी अर्थ अजड़ा एदा निकल रहाव है आर्थ सहीया कच्चा कागज पाड़ देओ उन कागज कच्चा ता हुन्दा ही नी ठीके एदा मतलव एजड़े ओफ्शन है सही निगी नेक्स्ट वोईशन है जी कली शावद दे गल्त अर्थ चुनू हाँजी कली कली शावद दे अर्थ असी पांडे कली करवाए एवी सही बनरे आवा हाँजी गुलाव दी कली बहुत सुन्दर है एवी सही अर्थ बनरे आवा असी आपने करणू कली करवाई एवी सही बनरे आवा औस दी कली वेच दर्द हो रहा है ए सही अर्थ नहींगा नेक्स्ट वोईशन कलाई हुंदा वाटिके औस ने खटी चुन्नी लई हुई है एस बाग वेच खटी शावदे की अर्थ न हाँ जी ओस ने खटी चुन्नी लिया तेरे वेच खटी दा रथ किया पीली ओफ्शन नमबर डी इस दा राइट आंसर नेक्स्ट वोईशन जी काल लोईशन नू दिल दा दौरा पै गया एस बाग वेच दौरा शावदे की अर्था हाँ जी दौरा शावददद अर्थ किया एक भुमारी है ओफ्शन नमबर डी इस दा राइट आंसर नेक्स्ट वोईशन बाट सावदददा सही अर्थ चुन्नू हाँ जी बाट सावददा सही अर्था जी वाट शावद दा सही आर्था नेक्स्ट कोईशन है जी जांग शावद दा सही आर्थ चुनू हाँ जी सौरी इथे जांग लिखेया इथे जाग गोना तेके जाग शावद दा सही आर्थ जाग्य का पांडावा दुनिया नुवी असी जाग केनने या दान पौननों भी असी जाग केनने या मतलव के प्रोकत डीजा सारे अंसरी आईडे ए जाग साब्दे सही है गल्त भाग दी चोन करो हाँ जी गल्त भाग चोनना मा तुसी मंडी वेच सवेरे बोल्ली लगदी है पंजाबी साधी मा बोल्ली है ये भी बिल्कुल सही है मंडी दे वेच सवेरे बोल्ली लगदी ये भी बिल्कुल सही है गिद्दे वेच कुडियां ने बोल्ली पाई ये भी सही है कुडियां बोल्ली रहिया हन ये शावदा जीडा गल्त बनने यादा मतलब option number D is the right answer next question हेट लिख्याँ विच्चों शुट्ट मरोडी विस्राम चिन केडा है हाँ जी इनना दे विच्चों शुट्ट मरोडी विस्राम चिनन option number D is the right answer ठीके ये श्तरा उपर को मांदा जीडा next question है जी हाँ जी इस दे विच्च देखो तुसी के डिफ्रेंस हा ये विच्च अलाग किया हों तुसी सोच रहे हों होंगी ये विच्च अलाग ये लास्ट वतेज़ तो अन्नू जित्ता होयाँ थीके के तुसी शेमी जमात विच्च पढ़ देऊं एक question तो येडा question mark वालाँ वा ये सही हा मतलब कि option number B is the right answer ते टंडी दा मतलब कि ये ता खतमी हो गया ठीके जड़ा वाकाओ खतमी हो गया ते option number B is the right answer ये question mark वालाँ ये लग्या होया नेक्स्ट वोर्षयन जी डंडी विचराम चेंच चुनों हाँ जी डंडी विचराम चेंच केण है राइट आंसर जी एक मतलब एही option right आ next question कोमा शेमें कोमा कोमा रिषय हो कि दना बूल देया option number C is the right answer ये ता आ लिख देया si koma नेक्स्ट वृषिन है जी पंदरा अगास्त दा दिन साथे लिए इसकर के महात्त पूरण आ क्योंकि उस दिन पार्त याद होया सी ओफ्शिन नबर ई the right answer नेक्स्ट वृषिन है जी पंदरा अगास्त नो ओर केस नाम नाल जाने हा जान्दा है हांजी 15 अगस्त नू स्तंतरता दिपस दे नामनाल जानेया जान्दा है ओफ्षन नमबर B is the right answer नेक्स्ट गोईशन है जी 15 अगस्त नू लाल किन लेते चंडा कौन चुलोंदा है हांजी 15 अगस्त नू लाल किन लेते चंडा प्रदा अनमांतरी चुलोंदा है ओफ्षन नमबर B is the right answer नेक्स्ट गोईशन पार्त को दो जाद होया हांजी पार्त जाद होया 15 अगस्त नू संताली दे विच ओफ्षन नमबर A is the right answer 15 अगस्त नू संताली दे विच पार्त जाद होया सी नेक्स्ट कोईशन है जी तिरंगे चंडे वेचे किने रंग हान हाँ जी तिरंगे चंडे दे विच तिन रंग हान ओप्शन नमबर इस राइट आंसर नेक्स्ट कोईशन इतिहासिक स्थान दा स्वांत किस नाल हुंदा है हाँ जी इस तिहासिक स्थान दा सिटा स्वांत की इतिहासिक कटना नाला, option number D is the right answer, next question, हेट लिखेया विच्छो इतिहासिक स्थान चुलो, हाँजी, science city एक इतिहासिक स्थान नहींगा, rose garden वी नहींगा, ताज मेल जरूरा, option number B is the right answer, ये दिनाल साधी कोई ना कोई हिस्टरी जुडी हुई है, ठीके, next question, option, चिठ्थी पत्थर किन्नी तराधे हुन्दे, आज़ी जड़े चिठ्थी पत्तरा, येहें किन्नी तराधे हुन्दे, तिन्न तराधे हुन्दे, Option number D is the right answer Next question मुंडा शाव्दा दा लिंग बदलो हाँजी मुंडा शाव्दा दा लिंग बदलो क्यों होगा कुडी Option number A is the right answer Next question पुत्तर शाव्दा दा लिंग बदलो हाँजी पुत्तर शाव्दा दा लिंग बदलो पुत्री Option number B is the right answer Next question नावदे जिस रूपतों जनाने अते मरदावे पेददा पता लगदा है और सुनों की कहन दे या हाँ जी नावदे जिस रूपतों जनाने अते मरदावे पेददा पता लगदा है और सुनों लिंग कहन दे option number B is the right answer next question लिंग शावद पंचाबी विच किनने परकार देहन हांजी लिंग शावद पंचाबी दे विच दो परकार देहन ठीके next question शेर सावद विच केड़ी मातरा वारत के लिंग बदलिया गया है हांजी शेर सावद दे विच केड़ी मातरा लगिया ते जी ने लिंग नूं बदल दिता राइट आंसर है जी ओफ्शन नबर बी सस्य हों देको शेर वन गया नन्ने विया रिपांदी नल की वन गया हू इस तरी लिंग वन गया देट मेंज शेर नी नेक्स्ट वोईशन अखान पूरी करो आजी ये खान पूरी करनी या गान बच्ची ते आजी गान बच्ची ते राइट आंसर है जी नींदर आवे अच्छी ओफ्शन नमबर ससाइज दा राइट आंसर नेक्स्ट कोईशन जोद्यादी मेहमा वेच लिखी गई विर्तांतक कवितानों की केहा जान्दा है जोद्यादी मेहमा वेच जेड़ी विर्तांतिक कविता लिखी जान्दिया उनों बार केहा जान्दा है ओफ्शन नमबर ओइज दा राइट आंसर जिमें चंडी दी बार ओफ्शन नमबर एडी इस वा राइट आंसर नेक्स्ट वोशन जेड़ा पैसा ना खर्च करदा हुए उसनु की केहा जान्दा है हाजी जेड़ा पैसा नहीं खर्च करदा उसनु कंचूस केंदे या नेक्स्ट वोशन ओक आमजेड़ा मुक्कन वेच ना आवे लई केड़ा मुहावरा बरत्या जावीगा हाजी ओक आमजेड़ा मुक्कन वेच नहीं आउन्दा उनु गिल्ला पीहन केया जान्दा ठीके ओदेले गिल्ला पीहन मुहावरा जेड़ा बरत्या जान्दा है नेक्स्ट कोईशुण सबनादा एको जहा Two Cup होना केडा मुहावईरा बरते जानदा है ऑफ्चावरीडी जा राईट आंसर नेक्स्ट कोईशुण है अखां वेचल कटाप ऊना दा आर्थ की है अखां दे वेचल कटाप ऊना आर्थ है तो खा देना Option number Sします the right answer. Next question. हा थमलनादा अर्थ की है? नअजी हा थमलनादा अर्थ है पस्तावा होना. Option number Uda is the right answer. Next question. सापडे बच्चे नों की केंदे हैं? सापडे बच्चे नों सपूलिया केंदे हैं? Option number E Specifically is the right answer denomin bel रेंडे. Next question. हारना दा विरोधी शावद चुने हांजी हारना दा विरोधी शावद किया जितना option number S ससाइज दा राइट आंसर next question सदक्डे जाना दा की अर्थ है हांजी सदक्डे जाना दा अर्थ है वारे जाना वारे जाना ओना सिते ससाइज दा राइट आंसर मझूर शावददाँ समान रतक शार्धली केड़ावा समान रतक शावदधा परवाण मझूर करना मतलों परवाण करना option झालाँ परवाण आपकोन सोहरत सावददा खी आर्थ है परसिधी option झालाँ एड़ी ते आर्थ है आञाट आंसर आड़ी शावदा जड़ा, उदा मतलब के होंदा मित्तर, दोस्त, ठीके, बैली, ते समान आर्थ के ड़ा नहींगा वैरी, ए दुश्मन धावा, ठीके, option नबर आड़ाईजा, राइट आंसर, next question जीहन शावदा की आर्थ है, जीहन, जीहन शावदा आर्थ है, दिमाग, option जारा शावदा आर्थ द सो, हाँजी, वन जारा शावदा आर्थ सुदागर, option नमबर उड़ाईजा, राइट आंसर, next question, हेड लिखियां विच्चों, केडा उस्ताद शावदा समान आर्थी शावद नहीं है, हाँजी, इनना दे विच्चों, उस्ताद शावदा समान आर शावद नहीं, next question हेजी, वहिंगी शावद दा आर्थ द सो, हाँजी, वहिंगी शावद दा आर्था, चीजार खन लेई, तकडी वर्गी, दो शावदा वाली चीज, चीजार खन लेई, तकडी वर्गी, तकडी वर्गी ठीके, दो शावदे, शावदा वाली कोई चीज, चादर देखके पैर पसारने मुहा अवरेदार्थ था, आमदनन सारही खर्च करना ओप्शन नमबर ससाइज जा राइट आंसर नेक्स्ट वोईशन है जी, बलवान शावददा विरोधी शावददा सो बलवान शावददा विरोधी सावदा कमजोर ओप्शन नमबर इडी जा राइट आंसर, बलवान शावददा की अविरोधी शावद कमजोर नेक्स्ट वोईशन है जी, हेटली किया विच्चो विशेशान चुनो हाँज इन्ना देविच्च विशेशन केड़ा वा सुरिली, सुरिली एक विशेशन, ओफ्शन नमबर इडी जा राइट आंसर, जीड़ा वन सुर्जीत को रहा है नावा, पंजाब वी एक नावा, ता स्वीर वी एक नावा नेक्स्ट वर्षेशन इजी, सावध गर्मी दे विरोती शावध दी चोन करो, हाँजी, केड़ा शावध गर्मी, एदा विरोती शावध क्योंगा, सर्दी, ओफ्शन नमबर इडी जा राइट आंसर, नेक्स्ट वर्षेशन, डोबु पेना दा की अर्थे, हाँजी, ओफ्शन नमबर इडी जा राइट आंसर, नेक्स्ट वर्षेशन, सार्थक सावध जोड चुनो, हाँजी, सार्थक सावध जोड किया, उलाद, ओफ्शन नमबर इडी जा राइट आंसर, उलाद, नेक्स्ट वर्षेशन, आपनी थोड़ी जहे खेती, बल्दा नाय चल्ली जान्दी है बाग वेचल केरया शाव्द केड़ा विशेशन है यानिके थोड़ी एक एड़ा विशेशन है परिमान वाचक विशेशन ओफ्शन नमबर एड़ी इस राइट आंसर नेक्सट विशन है ये शामदा समानार्थी शाव्द चुनू हाँजी शामदा जिडा समानार्थी शाव्द कीया तरकालना औप्षन नमबर इड़ी इस राइट आंसर सार्थक सावद जोड चुना मां ये दे विच आर्थ नहीं आए गाई थे ठीके जी सार्थक दा मतलब किया तुसी सही सावद चुना मां मतलब जी दे सप्रेले नी बिल्कुल सही आपन जाबी दे विच पाई होई मतलब कि ये थे option number 8 is the right answer पंडारिया next question सार्थक शावद जोड चुना मतलब जी सेम वर्ड जी दा सेम मीनिंग होवे समान अर्थ बोल देयानू ठीक है समान अर्थ तक राइट आंसर है जी option number ed हला सेरी देना next question सार्थक शावद जोड चुना हाँजी सार्थक शावद जोड दा मतलब किया विराजमान option number ed is the right answer next question हे एट लिखे शावदा विच्चों बाकियां तो वखरा शावद चुना हाँजी इन्ना दे विच्चों सार्यां तो वखरा शावद केड़ा कहाणी लेख चेतर जा कविता हाँजी इन्ना दे विच्चों इडा साप्तों बखरा शावद दाउठी देखो कहाणी विलिखी जान्दी ये लेख विलिखी जान्द कविता विलिखी जान्दी पर चेतर ये रू की किता यंदा पेंट किता यंदा बनाया जान्द ये थोड़ जा लग लग रिया नग, next question है जी, सार्थक सावद जोड चुनो, सार्थक सावद जोड जी डा, ये दे विच केड़ावा, मतलव के सही spelling कीदे या परशामा, option number 8 is the right answer, next question, किसे लेखक जां कलाकार दी, उत्तम रचनानू की केंदे हन, option number 8 is the right answer, शाकार, next question, हांजी, सार्थक सावद जोड चुनो, सार्थक सावद मतलव सुनेहरी दे केड़े spelling सही या, हांजी, सुनेहरी दे केड़े spelling आजी इन्ना देविचो सही या, सौरी, इडी देविची थे स्यारी नी ओना, option number 8 is the right answer, next question, खार पाणी मोहावरेदा की हांजी, खार पाणी मोहावरेदा आर्थ है, इर्खा करनी, option number 8 is the right answer, इर्खा करनी, next question, हांजी, सार्थक सावद जोड चुनो, हांजी, वोटिया, वोटिया दा मतलव केड़ा spelling सही या, option number 8, next question, सोहुले गौना मोहावरेदा की आर्थ है, हांजी, सोहुले गौना मोहावरे आर्थ है, सिफ्त करनी, option number 8 is the right answer, next question, सार्थक सावद जोड चुनो, हांजी, मशिनरी, मशिनरी दे स्पेलिंग दे सोहुले ना दे विचो केड़े सही या, right answer है, option number 8, next question, अधबुत दा समानार्थी शावद चुनो, अधबुत, हांजी, अधबुत दा समानार्थी शावद अनोखा, option number 6, right answer, और तुसी समान आर्थी शावद चुनो, अधबुत दे लाना समान, अधबुत दे कोई पैरलर, जीनरी, ना था सेम मीनिंग होवे, और तुसी दसनामा, ते जेड़ा होगा सार्थक, सार्थक ता मतलबुत चुनो, तुसी स्पेलिंग चेक करके दसनामी क के लिए, dolphin मतलब special क corazón में लिखिया, नएकि डा नामा, खास नाम, next question आजी, जिस था, पहल वान कौल कर दे, उननों अखाडा के हाँ यहाँ, next question, कोमल छावददा, विरोधी शावद लिखु, हच्धोर, विरोधी बुच्चे आवा, कॉमल दा के लिए, क्थोरु, बुच् दोस्त दा विरोधी शावद लिखों हांजी दोस्त दा विरोधी शावद क्योंगा बैरी दुश्मन ते हुने दे विच बैरी ता है नी मतलग किया दुश्मन हां आप्षण नमबरीраш दोस्त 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 नगा खaveiva दि दोस्त दोसमा ओने आख दोस्त दोस्त विच रहां लेन लही विन्ने पत्तर किस नु लिखूँगे हां जी जेडे यंब पिंडप्दर दियं स्कीमा दि जानकारी लिए विन्ने पत्तर लिख से जयंदावो किनू लिख घयंदावा ब डी Remote य Lin Sunny potato नेक्से तोईशण वैजी दीवाली देते हार नाल सिखांदी किनन में गुरू सह한다 सिबन्द है तोईशन में जब्ली नानिक देव जी दी महान रचना केडी है हाजी श्रीगरू नानिक देव जी दी महान रचना है जब जी में हotsाणा आपकाईव नेक्स्ट गोईशन है जी पाशा, किन्ने परकारदी है? हाँ जी पाशा, दो परकारदी हों दिया, ओफशन नमबर दो इसर, आइड़ अंसर, नेक्स्ट गोईशन ओखवार जो हाफते बाद निकले औसनों की कहन दि हां? हाँ जी गोईशन रूपीट हो गया? Right answer is the option number D, सप्ताहिक Next question, मखोलिया शावदतों की पाव है? Haan지, मखोलिया शावदतों पाव है? Haan지, मखोलिया शावदतों पाव मजाकिया Option number D is the right answer Next question, सदी सावदता सही अर्थ की है? हाजी सदी सावद दा सही अर्थ है, सो साल, option number E is the right answer next question, पुर्षकार दा सही समान अर्थ सावद दा सो, हाजी पुर्षकार दा सही समान अर्थ का सावद केड़ा वा इनाम ओफ्शन नमबर आडाईजा, राइट आंसर, नेक्स्ट कोईशन है जी, त्रे सताबंदी दा की अर्थ है, तिन सो साल, ओफ्शन नमबर ससाईजा, राइट आंसर, नेक्स्ट कोईशन, ताने दा समानार्थक शावद की है, हाँ जी, तानना, तानना मारंदा गिडा असमानार राइट आँसर है जी मेना walking number 48 राइट आँसर next question अर्ज दा विरोधी शार्व दल है हाजी अर्ज दा विरोधी शार्व दा हुकम omega और अध्यरियिये प्होंँ विश्मी रे 2022 कि देडिये फाव्द आस्पम आदध है, कि खेड़ आन्दा अंधे फिसे पार है, प्छे कि देड़ Mission अध्यरिये में आध्यरिये zurad शीब है, अध्यरिये फाव देती देड़िये फाव्द है具 파ै। Option number ED is the right answer Next version तकनीशन सावदतों की पाव है? हाँजी तकनीशन सावदतों पाव है कला निपन व्यक्ती Option number ED is the right answer हाँजी एस देनाली साड़ी आजदी ए वीडियो खतम हों दिया ए वीडियो तो हाँणू किस तरादी लगी किरपा करके comment box दे विच जरूर दस ना ते तो हाँडे आकसो बन में questions दे विचों किनने questions अही गई ए वी तुसी comment box दे विच जरूर दस देना ते हांजी जेड़े वी स्टूडेंट एस चैनल ते पहली बार विजिट कर रहे हांड में उन्हानु रिक्वेस्ट कर दियां कि प्लीस मेरे चैनल नुगुने सब्सक्राइब करके बेल अगनते प्रेस करके अल बटन दे क्लिक कर लवो ताँजो मेरी अग्यान वाली एक वीडियो दी नॉटिफिकेशन तो अनू मिल दी रवे हांजी एस तो इलावा जेड़े स्टूडेंट क्रांट फियर दे पूरी नाल दी नाल त्यारी कर रहे हैं ता में उन्हानु दास दिना चौनी हां कि एक ज आल दी